by mistake अगर आपने गलत बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर दिए हैं यूपीआई पेमेंट के थ्रू, कहीं गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह से कहीं दूसरे किसी गलत नंबर पर पैसे चले गए हैं आपके, तो उस रिगार्डिंग आप कहाँ पे कंप्लेन करेंगे, कैसे आपको आपके पैसे वापस मिलेंगे, सारी चीज़ें आज यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यूपीआई का कंप्लेंट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ये वेबसाइट ओपन कर लेनी है, N P C I dot O R G dot in. Website जब ओपन होगा तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन का बटन दिखाई देगा, इस पे आपको क्लिक करना है और गेट इन टच का ये ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन है यूपीआई कंप्लेंट, इस पे आपको क्लिक करना है। जब क्लिक करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगी। यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे कंप्लेंट का ये ऑप्शन आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, तो हमें ऑप्शन सेलेक्ट करना है ये ट्रांजैक्शन वाला, क्योंकि हम गलत ट्रांजैक्शन के बारे में यहाँ पे कंप्लेंट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पे फुलफिल करने हैं, कुछ फॉर्म जैसा है ये, इसको आपको फुलफिल करना है। जैसे यहाँ पे सिलेक्ट नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन, तो आपने किसको पेमेंट किया हुआ है, पर्सन टू पर्सन, मतलब आपने किसी पर्सन को पेमेंट किया हुआ है या फिर पर्सन टू मर्चेंट। मर्चेंट का मतलब हुआ कि आपने किसी शॉप को पेमेंट किया हुआ है या फिर किसी मॉल में पेमेंट किया हुआ है, तो पर्सन टू मर्चेंट ये हो गया। और पर्सन टू पर्सन एक सिंगल पर्सन हो गया कि आपने किसी गलत इंसान को पेमेंट कर दिया। तो मैं यहाँ पे पर्सन टू पर्सन सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप अगर ने, आपने अगर किसी मर्चेंट को पेमेंट कर दिया हुआ है तो आप पर्सन टू मर्चेंट वहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इशू आप सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है incorrectly transfer to another account ये। उसके बाद यहाँ पे कमेंट में आपको टाइप कर देना है कि आपने गलती से पैसे किसी गलत अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन आईडी एंटर करना है। ट्रांजैक्शन आईडी आपको कहाँ मिलेगा वो आप यहाँ पे देखिए स्क्रीनशॉट में, आपको ये वाली ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे एंटर कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे बैंक नेम आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आपका किस बैंक से पैसा कटा है। तो आप यहाँ पे बहुत सारे बैंक्स यहाँ पे दिए गए हैं, जो भी बैंक्स आपका होता है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको आपका यूपीआई आईडी एंटर करना है। तो यूपीआई आईडी आपको कहाँ मिलेगा वो आप देखिए, आपको ये वाला यूपीआई आईडी यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद आपका कितना अमाउंट गलती से ट्रांसफ़र हुआ है तो वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ ट्रांजैक्शन क्या है, आपने किस डेट में ट्रांजैक्शन किया हुआ है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपना ईमेल आईडी आपको देना है, जो भी आपने यूपीआई बनाया हुआ है, जिस भी एप्लीकेशन में फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम कहीं पे भी बनाया हुआ है, तो वहाँ पे कौन सा अपना ईमेल आईडी दिया हुआ है वो आप यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ये आपको देना है, जो भी जिस भी नंबर से आप अपना यूपीआई ऑपरेट करते हैं, यू यहाँ पे मोबाइल नंबर दे देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना बैंक स्टेटमेंट लेटेस्ट वाला जिसमें वो ट्रांजैक्शन शो हो रही हो वो आपको यहाँ पे अपलोड करनी है। तो स्टेटमेंट आपको मिल जाएगा, आप पासबुक अपडेट करवा सकते हैं बैंक जाकर, या फिर अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो आप वहाँ से स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। स्टेटमेंट डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड करना है। आप यहाँ पे देखिए जेपीजी या फिर पीएनजी, पीडीएफ आप किसी भी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा पीडीएफ या फिर जेपीजी फोटो जो है वो दो एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए रिक्वेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुली, मतलब कि हम लोगों ने यहाँ पे अपने गलती से हुए यूपीआई ट्रांजैक्शन के बारे में यहाँ पे कंप्लेन कर दिया हुआ है। अब आगे का प्रोसेस जो है वो एनपीसीआई वहाँ पे अपने थ्रू वहाँ पे आ, मतलब चेक करेगा और आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देगा। ठीक है, तो सेम मेथड को यूज़ करके आप भी ऐसे ही कंप्लेन कर सकते हैं अगर आपने गलती से पैसे किसी गलत बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए हैं। अब यहाँ पे बात है कि कितना दिन का समय लग सकता है, तो इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में मैक्सिमम तो मतलब 90 डेज़ का समय ऐसा बोला गया है, लेकिन आप ऐसा एक्सपेक्ट करके चलिए कि सेवन डेज़ के अंदर आपको इसका रिजोल्यूशन मिल जाएगा। बैंक की तरफ से आपको कांटेक्ट किया जाएगा ईमेल के थ्रू आपके फ़ोन नंबर पे, और जो भी वहाँ पे पॉसिबल वहाँ पे आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा वो वहाँ पे बता दी जाएगी। तो सेवन डेज़ का आपको वेट करना पड़ सकता है। तो बस फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।